पेट्रोल सौ पार कर चुका है और इसके लिए दाई कौन है? प्रधानमंत्री मोदी जी कह रहे हैं कि मैं किसी को दोष नहीं देना चाहता हूं, लेकिन पिछली सरकारों ने अगर ध्यान दिया होता कि हमारे देश में उत्पादन बढ़ाया जाए कच्चे तेल का, जिससे पेट्रोल आता है, तो आज जो मिडिल क्लास पर बोझ है ना, वो बोझ नहीं होता है। बोझ मतलब क्या है कि पेट्रोल के दाम इतने ऊपर है। क्या ये सही है या ये गलत है, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में, देखते रहिए। तो सबसे पहली बात क्या है? सबसे पहली बात यह है कि प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि पेट्रोल का दाम आज ऐसा ये इसलिए है क्योंकि कच्चे तेल का दाम ज्यादा है, और कच्चे तेल का दाम ज्यादा है इस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है क्योंकि ये बाहर से आता है। अगर हमारे देश में ही कच्चे तेल का उत्पादन होता तो कुछ कंट्रोल हो सकता था, थोड़े सस्ते में पेट्रोल डीजल बनाया जा सकता था। तो ये हुआ पहला पॉइंट। दूसरी बात है, इससे आपको लगेगा कि कच्चे तेल पर हमारा जो डिपेंडेंस है वो इसलिए है क्योंकि पुरानी सरकारें, पुरानी सरकारों ने बोझ डाल दिया था, उन्होंने कभी भी कोई इंतजाम नहीं किया या एफर्ट नहीं डाला जिससे हमारे देश में कच्चे तेल का उत्पादन बढ़ सके। तो इसका फिर से मैं बात बोलता हूं, दाम ज़्यादा है क्योंकि बाहर से आता है कच्चा तेल, उसी से पेट्रोल बनता है, इस पर हम कोई कंट्रोल नहीं कर सकते। और दूसरी बात है, अगर पुरानी सरकारों ने पेट्रोल का उत्पादन यानी कच्चे तेल का उत्पादन देश में ही करने पर थोड़ा सा फोकस किया होता तो आज ऐसा स्थिति नहीं होता। तो इसका मतलब हमें देखना चाहिए, क्या जब से प्रधानमंत्री narendra modi ने कमान संभाला है जो कि 2014 है, तब से क्या हमारे देश में कच्चे तेल का प्रोडक्शन बढ़ गया है? क्या हमारे देश में जो प-, क-, कच्चे तेल का इंपोर्ट होता है क्या वो घट गया है? ये देखना चाहिए, क्योंकि ये सरकार तो यही चाहती है ना, क्योंकि इस सरकार ने ये भी कहा था कि 2022 तक कच्चे तेल का जितना हमारे देश में इंपोर्ट होता है उसको 10% कम कर दिया जाएगा। तो जब 2013-14 का अगर हम <clears throat> data देख लें, जिस मतलब यूपीए का जो आखिरी साल है, तब कुल हमारे देश में जिस कच्चे तेल का जितना इस्तेमाल हुआ था और जिससे आप कह सकते खपत हुआ था, जिससे सारा पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट निकलता है, चाहे वो पेट्रोल हो, डीजल हो, केरोसिन हो, एलपीजी हो, वाइट पेट्रोलियम जेली हो, सब कुछ आप निकाल लीजिए, उसी से आता है। वो लगभग तिरासी प्रतिशत बाहर से आ रहा था और बाकी हमारे देश में बनाया जा रहा था। और अगर 2022 तक उसको 10% कम करना होता तो यानी अगले साल तक उसको तिहत्तर प्रतिशत पे उतारना है, है ना, कि अगर 100 हमारे देश में खपत हो रहा है तो पहले उसका तिरासी बाहर से आ रहा था। 2022 तक अगर 10 परसेंट कम करना है तो उसको तिहत्तर पर उतारना है। खैर, हुआ क्या, आप देखिए 2019-20 तक, मैंने आपको बताया कि 2013-14 में तिरासी प्रतिशत जितना कच्चे तेल की खपत हमारे देश में होती थी वो बाहर से आता था, वो इंपोर्ट होके आ रहा है। 2019-20 तक वो अट्ठासी प्रतिशत पे चढ़ गया है। जी हाँ, अट्ठासी प्रतिशत पर चढ़ गया है 2019-20 कर, कम नहीं हुआ, ज्यादा बढ़ गया मोदी काल में। तो फिर आप सवाल पूछ सकते हैं ना कि प्रधानमंत्री जी ये बताइए, पिछले सरकारों ने तो कोई फोकस नहीं डाला आ, कच्चे तेल के उत्पादन में, तो आपने जो फोकस डाला तो ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों हुआ कि कुल हमारी जो खपत है उसमें इंपोर्ट की मात्रा ज़्यादा हो गई? खैर, उसका जवाब भी हो सकता है। उसका जवाब ये हो सकता है कि देखिए इतनी विकास हो गई है और लोगों के हाथ में इतना ज़्यादा पैसा आ गया है पिछले छः सात सालों में कि लोग जो पेट्रोल डीजल ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, है ना। अब पेट्रोल डीजल का खर्च ज़्यादा होगा तो देश में अगर उत्पादन बढ़ाए भी, उससे ज़्यादा तेज़ी से अगर खर्चा बढ़े तो क्या होगा, इंपोर्ट बढ़ाना पड़ेगा, पहले से ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, सीधी बात है। तो जैसे मैं कह रहा हूं कि हो सकता है खपत बढ़ी हो लेकिन देश में प्रोडक्शन भी बढ़ा हो, जो मोदी सरकार चाहती है। तो हम कंपेयर करते हैं 2013-14 जो कि यूपीए का आखिरी साल है, उसमें कितना प्रोडक्शन हुआ था? 37.8 मिलियन टन। इतना कच्चा तेल और कॉन्डेंसेट जिसको कहते हैं, ये हमारे देश में प्रोड्यूस हुआ। 2019-20 में आकर वो कितना हुआ, ये हमारा आखिरी लास्ट डेटा हमारे सामने जो 2019-20 में आके वो बत्तीस दशमलव दो प्रति दो मिलियन टन पर उतर आया है, यानी पंद्रह परसेंट हमारे देश में कच्चे तेल का उत्पादन कम हो गया है, बढ़ा नहीं है। तो आप पिछली सरकारों की बात कर रहे थे कि उन्होंने कच्चे तेल का उत्पादन पर फोकस नहीं दिया। हाँ, आप देखिए कच्चे तेल का उत्पादन तो आपके टाइम पे कम हो गया है, ठीक है। ये भी हो सकता है कि सरकार ने लाख कोशिश की, लाख कोशिश की, सरकारी कंपनियों ने लाख कोशिश की कि एक्सप्लोरेशन जिसको कहते हैं कि ये ढूंढ निकालना कि कहाँ पे धरती के नीचे कच्चा तेल है या समुंदर के पानी के नीचे कच्चा तेल है, इसको एक्सप्लोरेशन कहा जाता है। लाख कोशिश की होगी। हो सकता है कि मशीन वगैरह जो कच्चे तेल निकालने का वो होता है, पंप होता है, वेल होता है, इस पे बहुत खर्चा किया लेकिन निकला नहीं, है ना। ये तो कोशिश असली बात है, निकले या ना निकले वो अलग बात है। तो हम देखते हैं कि <clears throat> ONGC जो कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा कच्चा तेल प्रोड्यूस करने वाली कंपनी है, उन्होंने 2013-14 में एक्सप्लोरेशन पर खर्च किया था 11,600-700 करोड़ के आसपास, ठीक है, 11,600-700 करोड़ के आसपास खर्च किया था।
वही चीज अगर मैं जाकर देखूं कि 2018-19 में कितना हुआ, वो गिरकर 6000 करोड़ पे आ गया है, यानी कि आधे के आसपास आ गया है। यानी कि एक्सप्लोरेशन बजट ओएनजीसी का आधा हो गया है। अगर सच में सरकार चाहती थी कि देश में प्रोडक्शन बढ़े कच्चे तेल का, है ना, वो तो हुआ नहीं ना, आधा कर दिया आपने बजट उसका। सरकारी कंपनी है। ओएनजीसी के पास कैश कितना था 2013-14 के एंड में, मार्च 2014 में ओएनजीसी के पास कैश था, कैश रिजर्व, जिस जिस जो आप बड़े चीज पे खर्च कर सकते हैं, आपको कोई, कोई नया एक्सप्लोरेशन करना हो वहां से आप निकाल कर इन्वेस्ट कर सकते हैं। कैश रिजर्व 10,000 करोड़ से ज्यादा था ओएनजीसी के पास। 2020 के मार्च में आकर वो 1000 करोड़ से नीचे आ गया है, 1000 करोड़ से नीचे आ गया है वो 10,000 करोड़ से 91% कम हो गया है। ये एक बड़ा पार्ट इसका पैसा ओएनजीसी का गया है एचपीसीएल का स्टॉक खरीदने में। क्यों? वो सारा स्टॉक खरीदकर सरकार का जो विनिवेश करने का टारगेट है उसमें गया है वो पैसा। यानी ओएनजीसी के पास जो कैश था वो तो सरकार ने ले लिया, डिविडेंड के तौर पे ले लिया एक तरफ, दूसरी तरफ पे आपने जो प्रॉफिट था डिविडेंड के तौर पे ले लिया, और दूसरा जो कैश रिजर्व था उससे बोला कि आप ये कंपनी खरीद लीजिए ताकि हमारा विनिवेश हो जाए। तो इससे क्या हो रहा है? सीधी बात है, ओएनजीसी के पास अगर इन्वेस्ट करने के लिए एक बड़ा प्लान होता कि हम एक्सप्लोर करेंगे, तेल निकालेंगे, उसके लिए ओएनजीसी के पास अब पैसे नहीं है। सीधी बात है, ठीक है। तो ये रही सरकार की मंशा, सीधी बात है। आप कह सकते हैं कि पुराने सरकारों ने नहीं किया खर्च, बिल्कुल सही बात है, पुराने सरकारों ने भी सर, खर्च नहीं किया, पुराने सरकारों ने भी ऐसे करके रखा कि हम इंपोर्ट डिपेंडेंट रहें, ठीक है। अब मैं दूसरी चीज पर आता हूं, क्या हमारे देश में जो पेट्रोल के दाम आज हैं वो क्या अंतर्राष्ट्रीय कच्चे तेल के दाम के लिए नहीं है? आप जानते हैं, अब तक आप जान चुके होंगे अगर आप ट्विटर पे हैं, हाँ गोदी मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया इसको कवर ठीक से नहीं करेगी, फिर भी आप जान गए होंगे कि 100 रुपए में से 70 रुपए तो टैक्स है, 70-72 रुपए टैक्स है 100 रुपए में से। हाँ, जो असली प्राइस है पेट्रोल का वो बहुत कम है, टैक्स सबसे ज्यादा है इसमें से। दूसरी बात यह है कि हमारे देश में अगर मैं फरवरी से फरवरी पिछले साल इसी टाइम की कंपैरिजन कर लूं आज के साथ, तो पेट्रोल के दाम लगभग, डिपेंड करता है आप कौन से शहर में हैं, पेट्रोल के दाम लगभग, पेट्रोल का दाम लगभग 24 से 25% बढ़ गया है, ठीक है। यानी अगर आप का गाड़ी का बिल, मतलब जो पेट्रोल का बिल था वो आपका अगर पहले 2000 रुपये आ रहा था महीने में, आज वो 2500 पर चला गया है। और वो इस वक्त हुआ है जब आपकी आय वगैरह कम हो गई है, ठीक है, ऐसे समय पे हुआ है। खैर, आ, अब आप कह सकते हैं कि ये अगर बढ़ा है तो इसलिए बढ़ा होगा ना कि कच्चे तेल का दाम बढ़ गया। जी नहीं, हम जो कच्चा तेल खरीदते हैं बाहर से, जिसको इंडियन बास्केट कहा जाता है, वो एक परसेंट घट गया उसका दाम, एक परसेंट उसका दाम घट गया है और बाकी का दाम, पेट्रोल का दाम 24-25 परसेंट बढ़ गया है, डीजल का दाम 24 परसेंट बढ़ गया है, एलपीजी का जो सब्सिडी है वो घटा दिया गया है। तो आप देख सकते हैं, सीधी बात है कि दाम जो है वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के दाम के कारण से नहीं है, इंपोर्ट डिपेंडेंस के लिए नहीं है, ये टैक्स के लिए। ये हुआ पहला भाग। दूसरा भाग ये है, और इस पे मैं पहले भी आप तक कई बार आपको बता चुका हूं कि पेट्रोल का जो दाम है उसको तो एक तरीके से कहा गया कि डीरेगुलेट हो चुका है। इसमें बाजार तय करता है खर्चा, कि एक तरफ है खर्चा जो आता है रिफाइनरी का पेट्रोल बनाने में और दूसरी तरफ है मांग। अब आप देखिए, क्या ये जो बैलेंस कहा जाता है डिमांड सप्लाई के बैलेंस से, क्या इसी से दाम तय होता है पेट्रोल का? जी नहीं, पेट्रोल का दाम तय होता है सबसे ज्यादा 80 परसेंट तय होता है कि बाहर से अगर पेट्रोल को लाया जाए, पेट्रोल, मैं क्रूड ऑयल की बात नहीं कर रहा हूं, पेट्रोल को खरीद के अगर बाहर से ला जाए ला जाए उसका खर्चा कितना पड़ेगा। उसी खर्चे का 80 परसेंट जो ऑयल रिफाइनरी है उनको मिलता है। ठीक है, इसको कहा जाता है ट्रेड पैरिटी प्राइस। यानी उसमें सिर्फ ये नहीं है कि मैंने बाहर के देश में कितना दाम है, वो नहीं है। बाहर के देश में अगर पेट्रोल किसी गल्फ पोर्ट पर खरीद कर खरीदा गया जिस दाम से, वहां पे अगर आप सोच लीजिए कि सौ रुपए का है एक लीटर, तो सौ रुपए पे खरीदा है कंपनी ने, मैं उदाहरण के तौर पे दे रहा हूं। अब आया कि उसको शिप में, टैंकर में लाद लादने के लिए कितना खर्चा है, ठीक है। अब उसको लाने में शिपिंग का खर्चा कितना है वो आप ऐड करेंगे। शिपिंग जो पूरे समुद्र में होते हुए आएगा, अगर डूब गया तो उसका इंश्योरेंस भी है, इंश्योरेंस का खर्चा कितना है वो डाला जाता है, और साथ में एक इंपोर्ट ड्यूटी, ढाई परसेंट का इंपोर्ट ड्यूटी वो भी डाला जाता है। और तब तय किया जाता है कि आज अगर हम इंपोर्ट करते तो यहां पर कितना खर्चा होता पेट्रोल इंपोर्ट करके बेचने का। वही पैसा रिफाइनरी को दिया जाता है, 80 परसेंट वही है और 20 परसेंट एक्सपोर्ट का दाम उस पर तय किया जाता है। आप देखिए कि रिफाइनरी ने इंपोर्ट नहीं किया, रिफाइनरी ने कोई कस्टम्स ड्यूटी नहीं दिया, कोई इंश्योरेंस के लिए पे नहीं किया, कोई शिपिंग का खर्चा नहीं है, ठीक है। ये सब खर्चे बाहर के देश से लाने से हो सकते हैं, यहां पर तो नहीं है। तो ये सीधा एक मार्जिन जो है रिफाइनरी को मिल रहा है, वो रिफाइनरी प्रोटेक्शन है। असल में अगर आप देखें हमारे देश में सारे रिफाइनरी अच्छा खासा प्रॉफिट करते हैं हर कच्चे तेल के बैरल पर। उसको जब वो बदलते हैं अलग-अलग प्रोडक्ट में, चाहे वो पेट्रोल हो डीजल हो, और फिर बेचते हैं, इस पर अच्छा खासा वो प्रॉफिट करते हैं, अच्छा खासा उनका मुनाफा होता है। यानी जो प्रोटेक्शन दिया जा रहा है रिफाइनरी को पहले से ही, डीलर के पास पहुंचने से पहले, टैक्स लगने से पहले ही वो दाम बढ़ा चढ़ा कर लगाया जा रहा है। सो हर तरीके से दाम जो है वो बढ़ाकर हम तक पहुंच रहा है और इसमें इंटरनेशनल प्राइस का कोई मतलब नहीं है। इंटरनेशनल प्राइस नीचे है, टैक्स ज़्यादा है और जो रिफाइनरी है उनका प्रॉफिट ज़्यादा है, सीधी बात है। और ऊपर से देश में कच्चा तेल निकालकर इंटरनेशनल यानी कि इंपोर्ट पर जो हमारा डिपेंडेंस है उसको कम करने का भी कोई प्लान या एफर्ट नहीं है। आज का एपिसोड यही तक।